Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Mathematics Aasaan Hai by Mahendra Sir. तो आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं twelfth commerce mathematics and statistics का QuestionBank solution जो कि बोर्ड ने प्रोवाइड किया है फॉर द अप्रैल 2021 एग्जामिनेशन। तो लास्ट के वीडियो लेक्चर्स तक हमने chapter number 1 mathematical logic and chapter number 2 Matrices का एंटायर QuestionBank का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दिया था विथ explanation. तो आज की तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम चैप्टर नंबर 3 यानी कि डिफरेंशिएशन का QuestionBank का सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के सॉल्यूशन बताऊंगा, उसके बाद आपका ट्रू एंड फॉल्स है, फिर फिल इन द ब्लैंक्स है, देन 3 मार्क्स के क्वेश्चन है, देन 4 मार्क्स के क्वेश्चन है। तो अगर आप वीडियो पर एंड तक बने रहोगे तो आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो भी एक्सपेक्टेड है बोर्ड एग्जाम के लिए वो अच्छी तरह से आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक वीडियो जरूर देखना। तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा है multiple choice question, question number 1 है, 1 मार्क के लिए आता है ईच क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में। फर्स्ट क्वेश्चन है y इज इक्वल टू, देखो लिखा है 1 upon under root three x square minus two x minus one. Then आपको पूछ रहा है कि d y by d x का वैल्यू क्या होगा। तो आपको 4 ऑप्शन दिया है, उसमें से राइट ऑप्शन आपको बताना है। बट हमें ये पता है कि राइट ऑप्शन आपको डायरेक्ट तो नहीं समझेगा, उसे आपको रफ पर सॉल्व करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे सिस्टमेटिक सॉल्व करके आपको बताया है कि इसका ऑप्शन यानी कि आंसर क्या आएगा। बट एग्जाम में ज़्यादा टाइम नहीं रहता है आपके पास, तो आप रफ पेज पर इसे शॉर्टकट में सॉल्व कर लोगे और कौन सा ऑप्शन है वो आप लिख दोगे। सो देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है 1 upon under root three x square minus two x minus one है। तो मैंने क्या किया, 1 अपॉन रूट में दिया है तो रूट को हमने पहले पावर में कन्वर्ट कर लिया, तो ये हो गया 1 upon three x square minus two x minus one. Root निकालोगे तो पावर हाफ हो जाता है, मालूम है आपको। उसके बाद फिर ये डिनोमिनेटर में जो आपको फंक्शन दिया है वो पावर में है, तो मैं इसे न्यूमरेटर में लेकर जाऊंगा तो पावर का साइन चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three x square minus two x minus one whole raise to minus half minus one हो जाएगा। सो देखो ये डिनोमिनेटर में है three x square minus two x minus one raise to half. तो जब ये न्यूमरेटर में जाएगा तो पावर का देखो साइन चेंज होगा, माइनस हाफ हो जाएगा। अब हम इसका डेरिवेटिव निकाल सकते हैं, कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, एक्स रेस टू एन का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। और एक्स रेस टू एन का डेरिवेटिव होता है n into x raise to n minus one. तो एन क्या है, माइनस हाफ, एक्स के प्लेस पे एक्स का कंपोजिट फंक्शन है तो एज इट इज रहेगा, raise to n minus one minus one. तो यहाँ पे raise to n minus one तो माइनस हाफ माइनस वन, तो माइनस हाफ माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस थ्री बाई टू हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई करके। और उसके बाद क्या करना होता है, हमारा जो फॉर्मूला है वो एक्स रेस टू एन के लिए होता है, बट ये एक्स नहीं है, तो एक्स के प्लेस पे जो भी एक्स का कंपोजिट फंक्शन है उसका डेरिवेटिव हम देखो मल्टीप्लाई करते हैं।
तो ये d by d x of three x square minus two x minus one होगा। अब इसका डेरिवेटिव आपको निकालना है, पता है थ्री मल्टीप्लाइड है, उसको डेरिवेटिव अप्लाई नहीं होगा। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव होता है टू एक्स, तो टू एक्स इंटू थ्री देखो सिक्स एक्स हो गया। माइनस टू एक्स का डेरिवेटिव, एक्स का कोएफिशिएंट होगा minus two, minus one constant है तो वो जीरो हो जाएगा। तो हमें क्या आंसर मिलेगा, minus half three x square minus two x minus one raise to minus three by two, bracket में सिक्स एक्स माइनस टू। अगर आप ऑप्शन चेक करोगे तो अभी ये आंसर हमें ऑप्शन में दिया नहीं है, तो थोड़ा सा और मॉडिफाई करना होगा। सिक्स एक्स माइनस टू, ये जो ब्रैकेट में है, ब्रैकेट से मैं टू को कॉमन ले सकता हूँ। तो अगर मैं टू को देखो कॉमन लूँगा तो माइनस टू अपॉन टू हो जाएगा, ये three x square minus two x minus one raise to minus three by two as it is रहेगा। यहाँ से टू कॉमन गया है तो क्या बचेगा, three x minus one. Three x minus one को यहाँ पर आगे लिख दो, टू टू कैंसिल हो गया, माइनस ये थ्री एक्स माइनस वन यहाँ पर लिख दिया और ये three x square minus two x minus one raise to minus three by two, तो ये आपका फाइनल आंसर है। तो जो ऑप्शन डी दिया है वो आपका करेक्ट है। ऑप्शन डी देखो वही है, minus three x minus one into three x square minus two x minus one whole raise to minus three by two, ये हमारा फाइनल आंसर है। तो एग्जाम में आपको ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में सॉल्यूशन सॉल्व करके नहीं दिखाना है, आपको डायरेक्ट ये आंसर लिखना होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर लिखोगे और ये आंसर लिखोगे उसके साथ में। तो ये देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया मल्टीपल चॉइस का। देखो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे दिया है। सेकंड क्वेश्चन है if y equal to cube root of, यहाँ पे रूट के अंदर दिया है three x square plus eight x minus six whole raise to five दिया है, then d y upon d x का वैल्यू क्या आएगा। सेम जैसा हमने इसके पहले सॉल्व किया वैसे ही सॉल्व करना है। पहले हम ट्राई करेंगे ये क्यूब रूट को रिमूव करने का। तो जब भी आप ये क्यूब रूट को रिमूव करोगे तो क्या हो जाएगा, three x square plus eight x minus six whole raise to five ऐसे ही रहेगा। क्यूब रूट को रिमूव करेंगे तो पावर वन बाई थ्री होता है। रिमूव करने का मतलब यहाँ पे हम क्यूब रूट को पावर में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो क्यूब रूट है तो वन बाई थ्री हो जाएगा, स्क्वायर रूट रहेगा तो वन बाई टू होता है पावर, तो ये वन बाई थ्री हो गया। देखो पावर एंड पावर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो five into one by three five by three हो जाएगा। अब हम यहाँ पर एक्स रेस टू एन का फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं डेरिवेटिव का। एक्स रेस टू एन का डेरिवेटिव होता है n into x raise to n minus one. X के प्लेस पे क्या दिया है, three x square plus eight x minus six, तो फॉर्मूला यूज़ करते हैं हम लोग। तो ये हो जाएगा देखो n five by three, three x square plus eight x minus six raise to five by three minus one into आपको करना पड़ेगा डी बाई डी एक्स। हमारा जो फॉर्मूला है वो एक्स रेस टू एन के लिए है, बट एक्स के प्लेस पे क्या दिया है, ये फंक्शन दिया है, तो उसका डेरिवेटिव यहाँ पर इनटू होगा। तो ये हो जाएगा five by three, three x square plus eight x minus six, five by three minus one cross multiply करोगे तो आपको टू बाई थ्री मिलेगा।
D by d x of this, तो थ्री एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव मालूम है आपको सिक्स एक्स आता है, एट एक्स का एट आएगा, माइनस सिक्स का जीरो। एक स्टेप और सॉल्व कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर। सिक्स एक्स प्लस एट में हम टू को कॉमन ले सकते हैं या नहीं कॉमन लिया तो भी चलेगा, ये आपका फाइनल आंसर है। देखो five by three, six x plus eight को पहले लिख दो into three x square plus eight x minus six raise to two by three. तो जो आपका ऑप्शन ए है वो करेक्ट है। देखो five by three, six x plus eight into three x square plus eight x minus six whole raise to two by three. तो ये सेकेंड क्वेश्चन सॉल्व हो गया। देखो थर्ड क्वेश्चन आपको दिया है मल्टीपल चॉइस का। क्वेश्चन है y equal to ten plus x plus twenty five x cube. Question में आपको मेंशन किया है find the rate of change of x with respect to y, यानी कि आपको यहाँ पे dx upon dy निकालना है। तो सबसे पहले हम dy by D x निकालेंगे, उसके बाद इनवर्स का फॉर्मूला यूज़ करके हम dx upon dy निकालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको देखो डिफरेंशिएट करता हूँ, तो dy upon d x equal to ten constant है, उसके साथ में एक्स वाई नहीं है, तो टेन का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, एक्स का कोएफिशिएंट वन है तो एक्स का डेरिवेटिव वन हो जाएगा प्लस, अब ये 25 मल्टीप्लाइड है तो उसको डेरिवेटिव अप्लाई नहीं होता है, वो एज इट इज़ रहता है। एक्स रेस टू थ्री का डेरिवेटिव हो जाएगा three x square, x raise to n के फॉर्मूले से, तो 25 इंटू थ्री करोगे 75 हो जाएगा, 75 एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो हमें क्या मिला, d y upon d x equal to one plus seventy five x square. ये d y upon d x है, बट क्वेश्चन में पूछ रहा है आपको d x upon d y, because question में मेंशन किया है rate of change of x with respect to y. तो d x upon d y का फॉर्मूला होता है one upon d y by d x. तो हम लिखेंगे वन अपॉन, ये देखो आपको d y by d x मिला हुआ है one plus seventy five x square, तो d x upon d y answer आपका ये आएगा। तो ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट है, one upon one plus seventy five x square. Now question number four देखो आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर है y equal to three x plus seven upon two x square plus five. यहाँ पर भी सेम टाइप है, आपको पूछा है find the rate of change of x with respect to change in y, यानी कि हमें d x upon d y निकालना है। तो सबसे पहले हम d y upon d x निकालेंगे, उसके बाद फिर d x upon d y आ जाएगा। तो यहाँ पे दो फंक्शन का डिवीजन है, और जब भी दो फंक्शन का डिवीजन होता है तो हम वहाँ पर u upon v rule apply करते हैं। रूल आपको पता होना चाहिए, पहले v आएगा into d by d x of u minus u into d by d x of v upon v square, where जो न्यूमरेटर का फंक्शन रहेगा उसे हम u लेते हैं और जो डिनोमिनेटर का फंक्शन है उसे हम v लेते हैं। तो देखते हैं u by v rule. तो देखो पहले v लिखा into d by d x of u minus u into d by d x of v upon v square. Simplify करते जाओ Two x square plus five ऐसे ही रहेगा, उसको डेरिवेटिव नहीं है। थ्री एक्स प्लस सेवन, तो थ्री एक्स का डेरिवेटिव थ्री होता है, प्लस सेवन का जीरो, तो प्लस जीरो मीनिंगलेस है। Minus three x plus seven as it is रहेगा, d by d x of two as it is, derivative of x square two x होता है, तो टू एक्स इंटू टू देखो यहाँ पे फोर एक्स हो गया, प्लस फाइव कॉन्स्टेंट है तो उसका डेरिवेटिव प्लस जीरो आएगा। डिवाइड बाय, इसे एक्सपांड नहीं करना है, एज इट इज़ आपको लिखना है डिनोमिनेटर को। सिंप्लीफाई कर दो, थ्री से ब्रैकेट ओपन करेंगे, सो थ्री टू ज़ा देखो six x square plus three five ज़ा फिफ्टीन माइनस फोर एक्स से ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करो तो माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस से तो प्लस माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, फोर एक्स इंटू सेवन तो ट्वेंटी एट एक्स हो जाएगा, डिवाइड बाई ये एज इट इज़ रहेगा। अब देखो six x square minus twelve x square तो माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी एट एक्स और ये plus fifteen as it is divide by two x square plus five का होल स्क्वायर। ये हमारा d y by d x मिला, बट हमें क्या निकालना है, d x upon d y. तो d x upon d y का formula one upon d y by d x. तो जब इसका रेसिप्रोकल लोगे तो ये जाएगा न्यूमरेटर में, ये आ जाएगा डिनोमिनेटर में, तो क्या हो जाएगा two x square plus five का whole square upon minus six x square minus twenty eight x plus fifteen. ठीक है, ये मिल गया हमें। तो जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट है, तो आंसर आएगा आपका option B two x square plus five the whole square upon minus six x square minus twenty eight x plus fifteen, ये फाइनल आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर फोर भी सॉल्व कर दिया हमने। नाउ सी क्वेश्चन नंबर फाइव देखो आपको दिया है, क्वेश्चन नंबर फाइव है y equal to x root x दिया है, देन आपको d y by d x निकालना है। तो देखते हैं सॉल्व करके। Y equal to x root x दिया है तो बेस में भी x का फंक्शन है और पावर में भी x का फंक्शन है, तो हम यहाँ पर डायरेक्ट कोई फॉर्मूला यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि हम यहाँ पे x रेज टू एन का फॉर्मूला यूज़ नहीं कर सकते हैं, a रेज टू एक्स का फॉर्मूला यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो ये टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक ही मेथड है, taking log on both side. दोनों साइड के फंक्शन का लॉग लेकर के पहले हम फंक्शन को सिंप्लीफाई करेंगे, उसके बाद हम डेरिवेटिव अप्लाई करेंगे। तो क्या हो जाएगा देखो ये log y is equal to, तो ये हो जाएगा देखो आपका log y equal to log of x raise to root x। तो लॉग का प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, लॉग y तो एज इट इज़ रहेगा, ये पावर में जो फंक्शन दिया है वो लॉग के पहले देखो आके इंटू हो जाएगा, तो root x into log x हो जाएगा। अब हम इसका डिफरेंशिएशन ईजिली निकाल सकते हैं। लॉग y का डेरिवेटिव यानी कि हम लिखेंगे differentiating both side with respect to x, तो लॉग y का डेरिवेटिव क्या होगा, one upon y into d y by d x होगा। एंड राइट हैंड साइड में root x into log x है, दो फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन है। तो जब दो फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन होता है तो वहाँ पे u इंटू we rule आता है। फॉर्मूला आपको पता है, u into d by d x of v plus v into d by d x of u। को लॉग y का, लॉग y का derivative one upon y into d y by d x equal to u into v rule. देखो पहले u आएगा into d by d x of v plus v आएगा into d by d x of u। तो root x as it is रहेगा, d by d x of log x, तो लॉग x का डेरिवेटिव आपको मालूम है वन अपॉन एक्स होता है, प्लस ये log x as it is रहेगा इंटू रूट एक्स का स्टैंडर्ड डेरिवेटिव होता है one upon two root x. यहाँ तक हो गया।
हमें चाहिए d y by d x, तो d y by d x equal to y यहाँ पर डिवाइड है तो यहाँ पर जा करके मल्टीप्लाइड हो जाएगा और ये जो पूरा दोनों टर्म है वो देखो ब्रैकेट में चला जाएगा। अब थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना है ऑप्शन लाने के लिए आपको। तो मैं क्या करता हूँ, देखो ये रूट एक्स है, यहाँ पर एक्स है, तो एक्स को हम देखो रूट एक्स रूट एक्स लिख सकते हैं, because root x into root x आपका एक्स हो जाएगा, और ये लॉग एक्स है अपॉन टू रूट एक्स है। तो हम देखो रूट एक्स, अभी यहाँ पे ये रूट एक्स, देखो ये रूट एक्स और ये रूट एक्स को मैं कॉमन ले सकता हूँ। पहली बात तो ये root x root x cancel हो जाएगा, और ये जो रूट एक्स बचा हुआ है यहाँ पर भी देखो रूट एक्स है डिनोमिनेटर में, तो वो हम कॉमन ले सकते हैं रूट एक्स डिनोमिनेटर। और यहाँ पे क्या बचेगा आपका one plus log x upon two बचेगा। तो अपॉन टू भी मैं कॉमन लेता हूँ, बट अपॉन टू कॉमन लेने के लिए ये जो वन बचा है इसको टू अपॉन टू लिखना पड़ेगा। तो अपॉन टू भी दोनों में से कॉमन जाएगा आपका डिनोमिनेटर में। तो यहाँ पर क्या बचेगा, टू बचेगा प्लस लॉग एक्स। अगर आप y upon two root x से ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करोगे यही सेम थिंग आपको मिलने वाला है। तो क्या मिल गया हमें, d y upon d x is equal to y upon two root x bracket two plus log x. तो हमें जो ऑप्शन दिया है ऑप्शन ए करेक्ट है। ऑप्शन ए में आपको दिया है y upon two root x log x plus two. तो क्वेश्चन नंबर फाइव भी हमने सॉल्व कर दिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है if y equal to x raise to x plus ten raise to x then d y by d x आपको निकालना है। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट डिफरेंशिएशन अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि टेन रेज टू एक्स का डेरिवेटिव तो मालूम है, टेन रेज टू एक्स का डेरिवेटिव आएगा ए रेज टू एक्स के फॉर्मूले से। ए रेज टू एक्स का डेरिवेटिव होता है a raise to x into log a, तो टेन रेज टू एक्स का डेरिवेटिव आएगा ten raise to x into log ten आएगा। But x raise to x का डेरिवेटिव हम फाइंड आउट नहीं कर सकते क्योंकि बेस में भी एक्स का फंक्शन है और पावर में भी एक्स का फंक्शन है। तो हमें क्या करना होगा, ये फर्स्ट टर्म को u लेना होगा और ये सेकेंड टर्म को v लेकर के सॉल्व करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा y equal to u plus देखो v हो जाएगा। हमें dy by D x निकालना है तो differentiating both side with respect to x, तो dy upon d x equal to d u by d x plus d v by d x, वही देखो यहाँ पर होगा d y upon d x equal to d u by d x plus d v by d x. इसे हम दे देंगे इक्वेशन नंबर वन। अब हम u और v को सेपरेट डेरिवेटिव निकालेंगे। तो पहले मैं u लेके सॉल्व करता हूँ, u equal to क्या है, x रेज टू x। तो इसका डेरिवेटिव निकालने के लिए हमें लॉग मेथड यूज़ करना पड़ेगा। तो पहले हम taking log on both side करेंगे, देखो तो log u equal to log x raise to x, तो log u as it is रहेगा। यहाँ पर लॉग का प्रॉपर्टी हो, <clears throat> यहाँ पर लॉग का प्रॉपर्टी यूज़ होगा, पावर आकर के लॉग के पहले इंटू हो जाएगा तो x log x हो जाएगा। अब हम इसका डिफरेंशिएशन निकालेंगे, differentiating both side with respect to x. तो लॉग u का derivative with respect to x one upon u into d u by d x होगा is equal to right hand side में x into log x है, तो हम वहाँ पर मल्टीप्लिकेशन रूल यूज़ करेंगे। तो देखो u हो जाएगा into d by d x of v, और लॉग x का डेरिवेटिव क्या होता है वन अपॉन एक्स लिख दिया है, प्लस v आएगा into d by d x of u, x का डेरिवेटिव देखो डायरेक्ट यहाँ पे वन लिख दिया।
तो ये एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, u यहाँ पर डिवाइड है, यहाँ पर जाकर के इंटू हो जाएगा। एक्स एक्स कैंसिल होगा तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, वन प्लस लॉग एक्स बचेगा। और u हमने क्या लिया था, एक्स रेस टू एक्स, तो x raise to x put कर दिया। इसे मैंने दे दिया इक्वेशन नंबर टू। तो इक्वेशन नंबर टू में क्या मिला हमें, d u upon d x मिला। अब मैं v को लेकर के सॉल्व करता हूँ। तो हमने v क्या लिया था, टेन रेस टू एक्स, तो v equal to ten raise to x लिया था। तो इसका डेरिवेटिव तो डायरेक्ट आएगा, आपको लॉग नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि ये ए रेस टू एक्स के फॉर्म में है और ए रेस टू एक्स का डेरिवेटिव होता है a raise to x into log a. तो d v upon d x equal हो जाएगा ten raise to x into log ten, equation number three हो गया। इक्वेशन नंबर टू में d u by d x मिला, इक्वेशन नंबर थ्री में d v by d x मिला। अब हम from equation number one two and three, तो इक्वेशन नंबर वन से देखो आपको d y by d x मिलेगा। D y by d x is equal to d u by d x, equation two से पुट कर दो, plus d v by d x equation three से पुट कर दो, तो आपका ये देखो फाइनल आंसर आएगा d y by d x equal to x raise to x bracket one plus log x plus ten raise to x into log ten. तो अगर आप ऑप्शन ठीक से ऑब्जर्व करोगे ए बी सी डी, तो आपको आंसर मिलेगा डी, डी ऑप्शन मिलेगा x raise to x into one plus log x plus ten raise to x into log ten. तो बहुत ही सिंपल है, हमने सॉल्व कर दिया इसे। नाउ सी, देखो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का सेवन्थ क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं। आपको दिया है if x raise to m into y raise to n is equal to x plus y whole raise to m plus n. तो एम और एन ये नंबर है, ठीक है, रियल नंबर है। तो आपको d y by d x निकालना है। हम इसे सॉल्व करेंगे। अगर आप डायरेक्ट सॉल्व करोगे थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, तो मैं इसे लॉग लेकर के सॉल्व करूँगा तो ईजी हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन है, लॉग लेंगे तो वो एडिशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम इसका लॉग ले लेंगे, तो taking log on both side, हाँ, तो ये हो जाएगा log x raise to m into y raise to n is equal to log of x plus y whole raise to m plus n. Log लेने के बाद हम लॉग का प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं, उसे सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है तो वो एडिशन में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा log x raise to m plus log y raise to n. Power है तो वो लॉग के पहले आकर के इंटू हो जाएगा, तो आपको मिलेगा m into log x plus n into log y. और राइट हैंड साइड में जो लॉग अप्लाई किया है एम प्लस एन पावर में है तो लॉग के पहले आकर के इंटू हो जाता है, लॉग का प्रॉपर्टी है ये। तो ये हो जाएगा m plus n into log x plus y. अब ये लॉग यूज़ करके सिंप्लीफाई हो गया, अब हम इसे डिफरेंशिएट कर देंगे। तो हम लिखेंगे differentiating both side with respect to x. तो देखो ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है, दोनों में डेरिवेटिव अप्लाई होगा। एम तो कांस्टेंट है, एज इट इज रहेगा। लॉग एक्स का derivative with respect to x one upon x होता है, तो ये हो जाएगा m upon x plus n as it is रहेगा। लॉग वाई का डेरिवेटिव वन अपॉन वाई होगा, बट इनटू लिखना पड़ेगा d y by d x. M plus n constant है, नंबर एज इट इज रहेगा। लॉग एक्स प्लस वाई का derivative one upon x plus y हो जाएगा। देखो one upon x plus y हो जाएगा, बट इनटू करना पड़ेगा d by d x of x plus y.
तो नेक्स्ट स्टेप में ये m upon x plus n upon y into d y by d x is equal to m plus n upon x plus y as it is रहेगा। इसमें डेरिवेटिव अप्लाई करो, x का derivative with respect to x देखो वन होता है, प्लस y का derivative with respect to x d y by d x होगा। तो यहाँ पर देखो आपको d y by d x का दो टर्म मिलेगा, एक टर्म यहाँ पर है, दूसरा टर्म यहाँ पर है, और हमें d y by d x निकालना है। तो पहले ये जो d y by d x है इसे हमें सेपरेट करना होगा, यानी कि one plus d y by d x को ये जो बाहर है m plus n upon x plus y से मल्टीप्लाई करना होगा, ब्रैकेट को ओपन करना होगा। तो left hand side as it is लिखो m upon x plus n upon y into d y by d x is equal to m plus n upon x plus y से फर्स्ट टर्म को इंटू करो, तो m plus n upon x plus y into one करोगे सेम थिंग आएगा, बीच में plus m plus n upon x plus y into देखो d y by d x. तो d y by d x का एक टर्म देखो यहाँ पर हमें मिल गया है और दूसरा टर्म यहाँ पर है। तो ये जो d y by d x का टर्म है उसे मैं एल एच एस में शिफ्ट करूँगा, तो ये हो जाएगा, यहाँ पर प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, m plus n upon x plus y into d y by d x. उसके बाद ये m plus n upon x plus y as it is लिखेंगे और ये प्लस एम अपॉन एक्स है तो राइट साइड में जाएगा तो माइनस एम अपॉन एक्स हो जाएगा। देखो लेफ्ट हैंड साइड में जो दोनों टर्म दिया उसमें d y by d x, d y by d x common है, तो हमने देखो d y by d x common ले लिया तो क्या बचेगा आपका, एन अपॉन वाई बचेगा minus m plus n upon x plus y बचेगा इक्वल टू, ये मैंने एज इट इज़ लिखा। फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं, d y by d x bracket में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, हाँ एन इंटू एक्स तो n x plus n y, देखो n x plus n y minus y से इंटू करो एम प्लस एन को, तो माइनस साइन चेंज होगा, minus m y minus n y, देखो minus m y minus n y upon y into x plus y, just हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, एलसीएम लिया है, is equal to same way right hand side का क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे देखो हम लोग यहाँ पर, तो ये हो जाएगा x into m plus n, तो m x plus n x हो जाएगा, देखो m x plus n x, then minus m से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स प्लस वाई को, तो माइनस एम एक्स और ये माइनस एम वाई, देखो minus m x minus m y upon x into x plus y as it is रहेगा। हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, एलसीएम लिया, कुछ कैंसिलेशन होगा, plus n y minus n y cancel, plus m x minus m x cancel, तो और ये देखो एक्स प्लस वाई अपॉन में है, यहाँ पर भी एक्स प्लस वाई है, कैंसिल हो गया। तो क्या बच रहा है देखो ultimately d y upon d x n x minus m y बच रहा है upon y is equal to यहाँ पर n x minus m y बच रहा है upon x, n x minus m y और यहाँ पर भी n x minus m y है, सेम डिनोमिनेटर है, कैंसिल हो जाएगा। तो जब ये कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे वन अपॉन वाई बचेगा, यहाँ पे वन अपॉन एक्स बचेगा और ये into d y upon d x है।
तो d y upon d x equal to क्या हो जाएगा आपका, ये y divide है यहाँ पर जाकर के इंटू हो जाएगा तो y upon x हो जाएगा। तो आपका जो आंसर आएगा ऑप्शन ए आएगा y upon x. तो d y by d x का वैल्यू y upon x है। क्वेश्चन नंबर 8 देखो आपको दिया है x raise to y is equal to two raise to x minus y, then question है find d y by d x. तो यहाँ पर भी डायरेक्ट हम डिफरेंशिएशन यूज़ नहीं कर सकते, तो हमें लॉग लेना पड़ेगा दोनों साइड का। तो take log on both side, ये हो जाएगा log x raise to y is equal to log of two raise to x minus y. Log का प्रॉपर्टी y power में है, यहाँ पर आकर के इंटू हो जाएगा लॉग के पहले, तो y into log x हो जाएगा is equal to x minus y into log two. Log two number है, कांस्टेंट है वो। अब हम इससे डिफरेंशिएट करेंगे both side with respect to x. तो यहाँ पर u into we rule आएगा y into log x में, फॉर्मूला आपको पता है u into d by d x of v, तो log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स लिख दिया, प्लस v यानी कि log x into d by d x of u, मतलब d y by d x हो गया, is equal to log two number है वैसे ही रहेगा और x minus y में डेरिवेटिव अप्लाई होगा। तो x का derivative with respect to x देखो 1 होता है, then minus y का derivative with respect to x तो d y by d x होता है। तो लेफ्ट साइड आप <coughs> तो लेफ्ट साइड आपका हो गया y upon x plus log x into d y by d x is equal to right hand side देखो ब्रैकेट में आपको d y by d x दिया है, तो ब्रैकेट को ओपन करना होगा, लॉग टू इंटू वन तो लॉग टू हो जाएगा minus log two into d y by d x हो जाएगा ये। तो लेफ्ट हैंड साइड में देखो log x into d y by d x है और राइट हैंड साइड में ये जो टर्म है यहाँ पर भी d y by d x है, इसे हम यहाँ पे शिफ्ट करेंगे तो प्लस हो जाएगा log two into d y by d x is equal to ये लॉग टू देखो एज इट इज़ रहेगा और ये y upon x को वहाँ पे शिफ्ट करोगे तो माइनस वाई अपॉन एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, लेफ्ट हैंड साइड में दोनों भी टर्म से मैं d y upon d x को कॉमन निकालूंगा। तो d y upon d x common लिया तो क्या बचेगा आपका log x plus log two हो जाएगा is equal to, ये आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो, ये हो जाएगा x into log two minus y upon x. D y by d x common लिया है तो ये देखो वहाँ पर जा करके डिवाइड हो जाएगा, तो d y upon d x equal to x log two minus y as it is रहेगा, ये जाके डिवीजन में हो जाएगा तो x into log x plus log two हो जाएगा। न्यूमरेटर तो एज इट इज़ रहेगा, x into log two minus y, ये थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा, x as it is रहेगा। हम यहाँ पे लॉग का प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं, log x plus log two, तो प्लस से तो मल्टीप्लाई हो जाएगा तो लॉग टू एक्स हो जाएगा वो, देखो वही लिखा है लॉग टू एक्स। तो यही आपका फाइनल आंसर है। तो ऑप्शन आपको ए मिलेगा x log two minus y upon x into log two x. तो ये क्वेश्चन नंबर 8 भी हमने सॉल्व कर दिया।
नाउ सी देखो क्वेश्चन नंबर टेन आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर टेन है if x equal to two a m y equal to two a m square है where m is a parameter. M is a parameter का मीनिंग होता है कि हम इसे डिफरेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू एम, ये ध्यान में रखो आप। तो देखो यहाँ पे x का वैल्यू टू ए एम है, y का value two a m square है और आपको d y by d x निकालना है। तो हम डिफरेंशिएट करेंगे वन बाय वन, ये पैरामीट्रिक डिफरेंशिएशन है, एम पैरामीटर है, तो हम डिफरेंशिएट करेंगे एक्स एंड वाई को विद रेस्पेक्ट टू एम। तो देखो ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका d x upon d m is equal to, अब ये एम पैरामीटर है तो एम का, एम के साथ जो भी मल्टीप्लाइड रहेगा वो कांस्टेंट रहेगा, तो टू ए कांस्टेंट है तो एम का जो कोएफिशिएंट है टू ए वही उसका डेरिवेटिव हो जाएगा। तो x is equal to a m है तो d x upon d m क्या आएगा, टू ए हो जाएगा इसका डेरिवेटिव। सेम में देखो y equal to two a m square है तो d y upon d m is equal to a constant as it is रहेगा, एम स्क्वायर का डेरिवेटिव होता है टू एम, तो टू एम और ये टू ए तो कितना हो जाएगा आपका फोर ए एम हो जाएगा, तो लिख दिया फोर ए एम। हमें निकालना है d y by d x, तो पैरामीट्रिक डिफरेंशिएशन का रूल है d y upon d x equal to होता है d y upon d m whole divide by d x upon d m. D y upon d m कितना मिला है फोर ए एम अपॉन, यहाँ पे लिखेंगे d x upon d m कितना मिला है देखो टू ए, तो ये ए कैंसिल होगा और यहाँ पर फोर है तो हम कैंसिल करेंगे टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पे टू एम बचेगा आपका। देखो यहाँ पे टू एम आ गया, तो d y by d x equal to two m मिल गया, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट है, आंसर आएगा two m. Now see question number ten देखो आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर टेन है if x equal to a into t minus one upon t, y equal to दिया है a into t plus one upon t, हमें d y upon d x निकालना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस का ये। तो x equal to a into t minus one upon t है, तो मैं डिफरेंशिएट करूंगा with respect to t because t parameter है। तो देखो d x upon d t equal to a as it is रहेगा, कांस्टेंट है, टी का derivative with respect to t one होता है और ये one upon t, one upon t का डेरिवेटिव होता है minus one upon t square, तो माइनस माइनस देखो प्लस हो जाएगा one upon t square. Same way हम y को लेकर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा देखो आपका d y upon d t is equal to a as it is रहेगा, कांस्टेंट है, टी का derivative with respect to t one होता है और वन अपॉन टी का डेरिवेटिव होता है minus one upon t square. ठीक है, यहाँ तक मिल गया। हमें निकालना है d y upon d x, तो d y upon d x equal to क्या हो जाएगा d y upon d t divided by d x upon d t. तो d y upon d t देखो यहाँ पे निकाला है a into one minus one upon t square लिख दिया, divide by d x upon d t है a into one plus one upon t square है, तो आपका ए ए कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बच रहा है देखो One minus one upon t square cross multiply करूंगा तो ये t square minus one upon t square हो जाएगा, और ये मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो t square plus one upon t square हो जाएगा। तो upon t square upon t square cancel हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा, t square minus one upon t square plus one. But हमें जो ऑप्शन दिया है उसमें टी के फॉर्म में नहीं दिया है, एक्स और वाई के फॉर्म में हमें ऑप्शन दिया हुआ है, तो थोड़ा सा इसे मॉडिफाई करना होगा। तो जो देखो गिवन क्वेश्चन है थोड़ा इसे मॉडिफाई करते हैं हम लोग। गिवन क्वेश्चन को देखो मैंने क्या किया है, ये x equal a into t minus one upon t है ना, मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया, तो क्या हो जाएगा t square minus one upon t हो जाएगा। सेम देखो यहाँ पे y equal a into t square plus one upon t हो जाएगा। तो यहाँ से मुझे टी स्क्वायर माइनस वन मिलेगा। टी स्क्वायर माइनस वन क्या मिलेगा, टी स्क्वायर माइनस वन का वैल्यू मिलेगा। यहाँ पर देखो टी है जाकर के मल्टीप्लाइड हो जाएगा, ए जाकर के डिवाइड हो जाएगा, तो x अपॉन मुझे क्या मिलेगा, देखो यहाँ पे x into t upon a मिलेगा मुझे यहाँ पर वैल्यू, यानी कि टी स्क्वायर माइनस वन का वैल्यू मुझे यहाँ से मिलेगा x into t upon a. Same way t square plus one का वैल्यू यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, वाई टी अपॉन ए। तो ए कैंसिल होगा, टी टी कैंसिल होगा, एक्स अपॉन वाई जस्ट आपका बचेगा। तो d y by d x क्या मिल गया, एक्स अपॉन वाई। तो जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट है, एक्स अपॉन वाई। ये आपका सम सॉल्व हो गया। नाउ देखो मल्टीपल चॉइस का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन हम सॉल्व कर रहे हैं। X equal to A t square है, y equal to two a t है, where t is a parameter. तो आपको सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना है, d square y upon d x square निकालना है। तो सबसे पहले हम d y by d x find out करेंगे, उसके बाद हमें d square y upon d x square मिलेगा। तो d y upon d x निकालने के लिए पैरामीट्रिक रूल यूज़ करेंगे। तो पहले देखो x ले लिया, तो differentiating with respect to parameter t, तो d x upon d t, a constant है, टी स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, टू टी हो जाएगा। देन यहाँ पे y है, d y upon d t is equal to two a t का डेरिवेटिव, टी का derivative with respect to t one होगा, तो ये टू ए बचेगा। D y by d x equal to formula है d y upon d t whole divide by d x upon d t. तो d y by d t कितना मिला है, देखो यहाँ पे d y by d t हमने निकाला हुआ है टू ए, तो ये हो गया two a upon d x upon d t कितना निकाला है two a t, two a two a cancel हो गया तो वन अपॉन टी बचेगा। तो d y upon d x क्या मिला, वन अपॉन टी मिला। अब हम क्या करेंगे, हमें निकालना है d square y upon d x square. तो d y by d x को मैं डिफरेंशिएट करूंगा विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, तो क्या हो जाएगा d square y upon d x square हो जाएगा। देखो यहाँ पे d square y upon d x square हो जाएगा। वन अपॉन टी का derivative with respect to x है तो minus one upon t square होगा, इंटू लिखना पड़ेगा आपको यहाँ पे d t upon d x लिखना पड़ेगा। तो minus one upon t square into ये d square y upon d x square है, d square y upon d x square है।
Minus one upon t square into d t upon d x. देखो यहाँ पे d x upon d t two a t है, तो इसका इन्वर्स लेंगे, d t upon d x क्या हो जाएगा one upon two a t, तो देखो into one upon two a t, तो ये हो जाएगा minus one upon two a t square into t क्या हो जाएगा टी क्यूब हो जाएगा। तो फाइनल आंसर आएगा minus one upon two a t cube. ये आपका d square y upon d x square का वैल्यू है। तो जो ऑप्शन दिया है उसमें करेक्शन है, ऑप्शन में आपको ये दिया नहीं है, बट ये आंसर हमारा करेक्ट है। So my dear student, through this video lecture हमने डिफरेंशिएशन चैप्टर का क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर इलेवन तक जितने भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे QuestionBank के, वो हमने आपको सॉल्व करके दे दिया है विथ explanation. तो आई होप आज का ये वीडियो लेक्चर आपको अंडरस्टैंड हुआ रहेगा। सो आई होप आज का ये वीडियो लेक्चर आपको अंडरस्टैंड हुआ रहेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं रिमेनिंग क्वेश्चन कंटिन्यू करूंगा QuestionBank के। सो नेक्स्ट वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा, उसे देखना मत भूलना। और आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा इसे लाइक जरूर करना, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कर देना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, सो that मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो बनाऊंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। So thanks for being with me, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।